नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में हो रही है धांधली, tgt pgt भर्ती में भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा आरोप। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में भ्रष्टाचार की जो खबरें हैं वो पहली बार नहीं है। जब से माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की स्थापना हुई है, जब से साक्षात्कार शुरू हुए हैं, तभी से इस बोर्ड पर भ्रष्टाचार के चर्चे सभी विद्यार्थी करते रहे हैं। और विद्यार्थियों ने इस बार भी आरोप लगा लगाया है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में जम करके भ्रष्टाचार हो रहा है, वो भी साक्षात्कार में। हालांकि अब अगली भर्ती में tgt pg, tgt की केवल भर्ती में साक्षात्कार हटा दिया गया है, लेकिन पीजीटी की भर्ती में साक्षात्कार रहेगा। असल में जब साक्षात्कार होता है तो विद्यार्थियों का जो रोल, रोल नंबर होता है उसका एक कोड बनाया जाता है, कोड के बाद में दोबारा एक कोड बनाया जाता है, उसके बाद में विद्यार्थी कक्ष में जाते हैं जहां पर विद्यार्थियों का साक्षात्कार होना होता है। कोडिंग की व्यवस्था इसलिए की जाती है ताकि जो मेंबर होते हैं, जो सदस्य होते हैं, जो साक्षात्कार लेते हैं, उनको ये ना पता चले कि विद्यार्थी किस संप्रदाय का है, किस कैटेगरी का है, किस जाति का है, कहाँ का रहने वाला है, उसका क्षेत्र क्या है और उसका विश्वविद्यालय क्या है। लेकिन ये जो गाइडलाइन है और ये जो कोडिंग व्यवस्था है, इसको धता बना दिया गया है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा। विद्यार्थियों ने नाम न बताने की शर्त पर मुझे बताया है, कमेंट किया है और मुझसे फ़ोन करके बताया है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में जम करके भ्रष्टाचार हो रहा है, गाइडलाइन का पालन नहीं किया जा रहा है। जैसे ही विद्यार्थी अंदर प्रवेश करते हैं वैसे ही विद्यार्थियों से नाम पूछा जाता है। जब विद्यार्थी अपना नाम बताते हैं तो उनसे पूरा नाम बोलने के लिए जोर दिया जाता है ताकि उस विद्यार्थी की जाति का अनुमान लगाया जा सके। उसके बाद में ये भी कहा जा रहा है कि विद्यार्थियों से सही प्रश्नों की संख्या पूछी जा रही है, जिससे ये आइडिया लगाया जा सके कि इस विद्यार्थी का चयन किया जा सकता है या इसको बाहर किया जाए। विद्यार्थी से ये भी पूछा जाता है कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, आपका जिला क्या है, और विद्यार्थी से ये भी पूछा जाता है कि आपने किस विश्वविद्यालय से स्नातक किया है या बीएड किया है या परास्नातक किया है। तो ये सभी चीज़ें नहीं पूछनी चाहिए और इन सभी प्रश्नों का मतलब है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन अब जो बोर्ड है वो मनमानी कर रहा है और भ्रष्टाचार के लिए ये सभी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, इस तरीके के जो भी वीडियो आते हैं उनको वायरल करने की कोशिश करिए ताकि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की जो कारगुजारी है वो सभी विद्यार्थियों को पता चल सके, सभी अधिकारियों को पता चल सके कि आखिरकार चयन बोर्ड में क्या खेल होता रहा है और क्या खेल हो रहा है। तो मैं अपने चैनल के माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि अगर मेरा ये वीडियो कोई सरकार का अधिकारी देखता है या सरकार खुद देखती है तो चयन बोर्ड पर लगाम लगाए और जो गाइडलाइन है उसको पालन करने के लिए कहे कि विद्यार्थियों से जो कोड मिलता है उसी के अनुसार उन पर उनका साक्षात्कार लिया जाए। ना तो विद्यार्थियों से नाम पूछा जाए, ना विद्यार्थियों से जिला पूछा जाए, ना विद्यार्थियों से कैटेगरी पूछी जाए और ना ही विद्यार्थियों से जाति पूछी जाए। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो महत्वपूर्ण है, इसको शेयर ज़रूर करते हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।